हे गाइस वेलकम टो माई यूट्यूब चैनल आज के अस लेकचर में हम फंडामेंटल इंटरेक्शन के बारे में पढ़ने वाला हैं इससे प्रीइश लेकचर में हमने जयलमान नेसीजीमा रिलेशन के बारे में पढ़ा था तो अगर आपने वो lectures नहीं देखे हैं और मैंने elementary particle physics के और भी lectures अपलोड करे हुए चैनल पे अगर आपने वो सब नहीं देखे हैं तो मैं description box में playlist का आपको link देदूँगी आप उसमें जाके चेक कर सकते हैं और ये जो lecture series हमारी चल रही है अगर आपको handwritten notes चाहिए तो आप telegram channel को हमारे जोइन कर लीजेगा उसका link भी description box में ही आपको मिलेगा उसमें आपको सारे हमारे handwritten notes मिल जाएंगे तो चलिए start करते हैं सबसे पहले fundamental interaction हमारा होता क्या fundamental interaction are the fundamental forces that acts between elementary particles ठीक है ये हमारी definition हो गई तो इसमें हम basically strong force के बारे हम पढ़ते हैं electromagnetic force, weak force and gravitational force के यहाँ पर हम बारे में पढ़ते हैं अभी हम इसके बारे में थोड़ा जान लेते हैं table के थूँ इसके बात इसी lecture में हम इसकी definitions बढ़ेंगे कि इसमें होता क्या इसको brief में इसका discuss करेंगे तो सबसे पहले strong force के हम बात कर रहे हैं ये जब आप table बनाएंगे तो इसका एक part मैंने नीचे लिखा हुआ है तो इसको आप इसके आगे बनाएगा ठीक है ये यहाँ पे जगे कम पढ़ गई थी इसलिए मैंने नीचे लिखा हुआ तो देखते हैं strong force में force carries on carries particle देखेंगे सबसे पहले फिर इसकी strength देखेंगे फिर इसकी range देखेंगे और last में operates among देखेंगे ठीक है तो देखते हैं strong force जो हमारे होते हैं वो क्या होते हैं gluons होते हैं इसकी strength किती होती है 1 होती है और इसकी range की तियोरी 10 की power minus 15 ठीक है और यह किस में operate होते हैं क Dazu एँ अब हम बात करते हैं electromagnetic force की electromagnetic force में क्या है force carries particle क्या होते है, photon होते हैं फोटवान होते है इसमें और इसकी strength इतनी होती है और इसकी range क्या होती है infinite होती है और अगर हम देखे कि कि किसके उसमें operate करते हैं जा है और इसकी strength हमारी इतनी है है और यह infinite इसकी range है और इक इसके में operate करते हैं वी किसमे होते है quarks and leptons में होते हैं और gravitational है यह किसमे होते है particle with mass and energy ठीक है यह तो हमारी क्या होगी इसकी table होगी अब हम यह जो हमारे forces हैं इनके बारे में जान लेते हैं इसमें क्या इसमें हमारी range होगी इसकी क्या इसकी strength होगी और किसमें हमारे operate होंगे ठीक है यह सब के बारे में हमें table के से पता चल जाता है अब हम जो हमने वहाँ पे strong electromagnetic weak and gravitational force की बारे में पढ़ा है अब हम उसे brief में discuss करने वाले हैं ठीक है देखे strong interaction हमारा होता क्या हमें पता है कि यह क्या है सबसे strongest force in nature में तो वही हमने लिखा इसकी अगर हम characteristics देखें तो हम यह क्या है बेसिकली क्या एक attractive in nature होता है हमें पता है strong force है तो यह क्या होगा attractive in nature होगा does not obey inverse square law कोई inverse square law को follow नहीं करता है इधर पर यह क्या है एक non central force है और यह क्या होता है humble को편ेक नहीं हैं utterly short range एह बहुत जयदे शॉर्ट में इयलकी अंफने है तो our range force घो एक करे sunset नहीं का देहुत बहुत बहुत जाद जयदे ऑला हम données ऑफ्रीये में लिए कोई हमारी डिंस पूर्टाइंड होता है फिर क्या होता है यह चार्ज इंडिपेंडेनेंट यह होता isospin velocity orientation क्या होता है इसके dependent होती है हम देखते हैं for nucleon-nucleon अगर हम nucleon-nucleon interaction देखें तो exchange particle इस पाई में सौन इसमें क्या होते है exchange particle क्या होंगे हमारे पाई में सौन होंगे but for extremely strong interaction that is for quark-quark interaction exchange particle is gluon तो यहां पर हमारा क्या होंगे glue on होंगे ठीक है अब हम यह क्या होता है कि कभी हमारे exam में अगर हमाई university exam जो होते हैं उसमें यह short notes में भी पूछे जा सकते हैं तो आप उसमें लिख के आ सकते हैं यह weak interaction बहुत ज्यादा बार पूछा गया है तो आप इसे देखेगा weak interaction में क्या होता है ठीक है this interaction is responsible for particle decay के लिए हमारे responsible होता है this is just change of one type of subatomic particle into other एक को दूसरे में change करता है ठीक है and has exchange particle nature and exchange particle are w and z boson जैसे कि हमें पता कि यह क्या होते है कि वहां भी हमने देखा था कि यह w boson जो हमने यहाँ पर देखेगा इसमें भी लिखा है कि force carries on particle is w boson z boson इनके बारे में elementary particle जो हमारे classification है उसमें हम पढ़ चुके हैं अगर आपने वो lecture नहीं देखा तो आप देख लेजएगा ठीक है तो देखेगा ठीक है exchange particle क्या होते है इसके यह होता है weak force change quark flavors हमें flavors के बारे में भी पढ़ चुके हैं weak force change quark flavors यह क्या होता है quark flavors को change करते हैं कैसे change on quarks to another quark मतलब एक quark को दूसरे quark में change कर सकते हैं weak interaction हमारे होते हैं ठीक है मतलब जैसे up-down में strange charm में ऐसे करके हमारे change हो सकते हैं मतलब हमारे quark के flavor को यहां पे change कर देता है quark है six flavors यह हमें identity of particle ठीक है सही बोल रहा है क्योंकि अगर quark अगर हमारा change हो रहा है अगर उसका flavor ही चेंज हो रहा है तो उसकी whole identity भी तो change हो जाएगी नहीं तो वही चीज यहां पे लिखी हुई है quark है six flavors इसके बाद हमें पता है quark के पास six flavor होते हैं कौन से up down strange charm top and bottom these quark makes composal particle and gives them unique property हमें पता है क्या होते है इसको एक unique properties देते हैं now weak interaction allows quark to swap their flavors by exchanging this ठीक है अब इसकी कुछ characteristics तरह लेते हैं weak force is stronger than gravitational force अब जो हमारा weak force है वो strong होते हैं किसे gravitational force हमारे strong होंगे but is only effective at very short distance ही बहुत short distance हमारे effective होंगे अब यह देखेगा these force were first discovered during beta decay यह जो force सबसे पहले discover हुआ था जह हमारा beta decay process हुई थी आगे देखते हैं weak interaction acts between both quarks and leptons यह क्या होते हैं यह जो weak interaction होते हैं यह quarks and leptons दोनों में ही क्या होते हैं हमारे act करते हैं this interaction violates law of parity conservation यह जो हमारा parity conservation हमारा जो law है उसको क्या कर लेता है यह violate कर देता है ठीक एक example देख लेता है without weak force sun would not burn ठीक है अगर अगर हम आपर weak force नहीं होगा तो हमारा sun क्या होगा बर्न नहीं होगा since weak interaction cause change of proton to neutron and deuterium is formed and fusion of deuterium is the source of the heat from the sun ठीक है तो हमारा weak interaction force हमारा ऐसे हमारा act करता है ओक हम बात करते हैं electromagnetic interaction के बारे में it is the attractive attraction between two charges and is given by हमारे क्या होता है कि जो electromagnetic interaction होता है यह क्या होता है attraction होता है two charges कि इसके दो charges के between हमारा attraction होता है तो इसके लिए formula हमारा यह होता है ठीक as the name indicates it consists of two parts electrostatic force and magnetic force जैसे कि इसके नाम से हमारा suggest है कि यह क्या है तो पार्ट में हमारा है एक तो electrostatic force and दूसरा के magnetic force तो देखेगा the force between two stationary charge is electrostatic force and when these charge are in motion they produce a magnetic field and the force between two magnetic force is magnetic forces okay अब हम इसकी characteristics देख लेता है may be attractive and repulsive in nature okay obey inverse square law ठीक है inverse square law को obey करती है यह क्या central force है long range force है depend upon medium velocity orientation ठीक है इसमें depend करेगा जो हमारा modern theory है associated with electromagnetic field is quantum electrodynamics ठीक है जो हमारी modern theory है जिसमें हम electromagnetic field के बारे परते हैं वह कौनती होती है हमारी quantum electrodynamics एक्षेंज पार्टिकल और proton इसमें जो एक्षेंज पार्टिकल क्या होते है वह होते है photons होते हैं हमाया लास्ट जो interaction है gravitational की ठीक है it is attraction between two object ठीक है यह क्या है attraction है किसके बीच में दो object की बीच में that have mass and gravitational force of attractive in given by this relation यह हमारे relation है इसकी characteristics हम देख लेते है it is always क्या यह attractive in nature होगा यह universe square law को हमारा obey करेगा यह क्या हमारा central force है और यह क्या हमारा long range force है और यहां पर क्या होगा weakest force in nature जो हमारा gravitational force होगा weakest force है और does not depend upon medium यह कोई भी medium में हमारा क्या होता है depend नहीं करता है तो यह था हमारा fundamental interaction के बारे में और अगर हम थोड़ा इसको देखें तो इसकी table हमारी इस type की है तो इससे हमारा सबकुछ clear हो जाता है कि यह कौन से particle में लग रहा है इसकी strength क्या इसकी range क्या है और operate किसके बीच में कर रहा है तो यह बहुत जादा important है और कभी-कभी exam में इसके किसी भी strong में ही या weak में ही या electromagnetic में ही इसकी short nose लिखने को आ जाते है तो यह lecture आपके लिए बहुत जादा helpful रहेगा अगले lecture में हम elementary particle physics के कि इसी और lecture के साथ में लिंगे I hope you like my videos if you like my videos please like, share and subscribe thank you